हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज math की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं math के एक इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है profit and loss. और ये profit and loss चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में आपके एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। और आज जितने भी मैंने क्वेश्चन लिए हैं वो सारे प्रीवियस ईयर और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। और जो दोस्त अब तक चैनल साथ में नहीं जुड़े हैं और चाहते हैं हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन लेना, तो नीचे रेड कलर का बटन दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। टाइमिंग नोट कर लीजिए, सुबह सात बजे आपकी करंट अफेयर आपको मिलती है, रीजनिंग आपको मिलती है तीन बजे और math मिलता है आपको नौ बजे। ये टाइमिंग नोट कर लीजिए, इन पे आपको वीडियो मिलेगी ही मिलेगी और इन सभी एग्जाम के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और देखिए दोस्तों, इन सभी एग्जाम के लिए आपके ONLINE TEST भी अवेलेबल है, जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। बीस टेस्ट एक सौ बीस रुपये में, और इसमें आपको डिस्काउंट लेना है तीस रुपये का, जो जो कि इस कोड को भरने के बाद आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। और मैं आशा करता हूं कि आप वीडियो को एंड तक तो देखेंगे ज़रूर और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, साथ साथ में आप ट्राई भी कर सकते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देने की कोशिश करिएगा वीडियो को रोक करके। यहाँ पे क्वेश्चन इंग्लिश में भी है, hindi में भी है। जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट है वो इंग्लिश में पढ़ के आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, मैं hindi में आपको कराने वाला हूँ। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत तथा दस प्रतिशत के लाभों से बेचने पर प्राप्त विक्रय मूल्यों का अंतर दस रुपये है, वस्तु का क्रय मूल्य है। देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको कुछ भी ज़्यादा करना नहीं है, मतलब मैं बिल्कुल बेसिक से लेके चलने वाला हूँ, ठीक है। profit and loss अगर बिल्कुल ही बेसिक से पढ़ना है, फॉर्मूले भी आपको इसके पढ़ने हैं, तो उसके लिए आपको सर्च करना होगा यूट्यूब पे profit and loss by topic study, तो आपको मिल जाएंगी सारी वीडियो जितनी भी profit and loss की, और सारी वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी अभी मैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कराने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे एक वस्तु को पंद्रह प्रतिशत के लाभ पे बेचा गया और उसी वस्तु को दस प्रतिशत के लाभ पे बेचा गया, जो इन दोनों का अंतर आया वो कितना, दस रुपये। पूछा है वस्तु का क्रय मूल्य कितना था, यानी कि उसका सीपी कितना है, कॉस्ट प्राइस कितना है। तो देख लेते हैं। देखिए सेलिंग प्राइस जब हमने इसको पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पे सेल किया और सेलिंग प्राइस टू जब हमने इसको दस परसेंट के प्रॉफिट पे सेल किया, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, पाँच परसेंट का। भाई ये पाँच परसेंट का किसके इक्वल हो जाएगा, इस दस रुपये के, क्योंकि डिफरेंस कितना था यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में सब कुछ मैं आपको बताता चल रहा हूँ। विक्रय, दोनों विक्रय मूल्य का जो अंतर था वो दस रुपये था, तो इन दोनों percentage का डिफरेंस के इक्वल ही ये आपका दस हो जाएगा। तो इस इन दोनों का डिफरेंस पाँच परसेंट है, तो पाँच परसेंट के इक्वल दस हो गया। और हमें क्या निकला निकालना है, क्रय मूल्य, यानी कि कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस होता है हमारा हंड्रेड परसेंट, हमें पता है। अगर आपको पाँच परसेंट की वैल्यू पता चल गई तो हंड्रेड परसेंट की निकालना कोई भी हार्ड काम नहीं है। यहाँ पे आपको क्या करना है, दस को पाँच से भाग करना है, सौ से गुना कर देना है, क्योंकि दस परसेंट की वैल्यू, सॉरी पाँच परसेंट की वैल्यू अगर दस है तो हंड्रेड परसेंट की आप इजीली निकाल लेंगे। पाँच से दस को डिवाइड करिए टू, टू की हंड्रेड में करेंगे तो टू हंड्रेड आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो सिंपल था क्वेश्चन, बिल्कुल इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है, इसलिए मैंने कराया है। तो सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, इसको ट्राई करिए जल्दी से और इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, एक साइकिल को 2850 रुपये में बेचने से एक दुकानदार को 14% का लाभ होता है। यदि लाभ कम करके 8% रखा जाए तो विक्रय मूल्य होगा। देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि 2850 रुपये में जब साइकिल को बेचा जाता है तो दुकानदार को 14% का प्रॉफिट होता है, लाभ होता है, ठीक है। यदि इसे हमें 8% के प्रॉफिट पे बेचना, बेचा जाए तो इसका सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य कितना होगा। देखिए 14 से घटा के 8% हमें करना है इसका प्रॉफिट, ठीक है। तो सिंपल है भाई, 2850 रुपये में हमें इसे बेचा तो 14% का प्रॉफिट हुआ, तो 8% प्रॉफिट कमाने के लिए कितने में बेचना है ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेलिंग प्राइस आपके पास है 2850 जिसमें 14% प्रॉफिट इंक्लूड है। अब ये 2850 लिखा ना, इसमें 14% प्रॉफिट है और ये आपको बनाना है 8% के प्रॉफिट के इक्वल। तो जब इसमें 14% प्रॉफिट होगा, ये वैल्यू कितने के इक्वल होगी, ये होगी 114% के इक्वल। इसका रीजन क्या होता है भाई, देखिए आपकी जो कॉस्ट प्राइस जब आपने इसको खरीदा होगा ये होगा आपका 100%, 100% की वैल्यू रही होगी। जब हमने इसको बेचा 14% के प्रॉफिट पे, ये कितने की बढ़ के हो गई, 114% की वैल्यू बन गई। तो इसको 114 से घटा के हमें 108% पे लेके आना है, क्योंकि हमें केवल 8% ही प्रॉफिट कमाना है। तो 2850 को डिवाइड कर देंगे 114 से और गुना कर देंगे 108 से। तो 114 से दो, 2850 को कट करेंगे तो कितनी बार जाएगा, 25 टाइम। 25 का 108 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 2700 आ जाएगा। यानी कि जो इसका क्रय मूल्य रहा था वो कितना रहा था, सॉरी जो इसका आठ परसेंट का प्रॉफिट का विक्रय मूल्य रहेगा वो कितना रहेगा, 2700, यानी कि 2700। यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं और थ्री को ट्राई करिए जल्दी से और इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये ट्राई आपको करना है वीडियो को रोक करके। तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया जा रहा है किसी वस्तु को 10% हानि की उपेक्षा 20% लाभ पर बेचने से 210 रुपये अधिक प्राप्त होते हैं, तो बताओ उसका क्रय मूल्य क्या है। देखिए सिंपल सा थोड़ा सा दिमाग लगा के समझने की कोशिश करिएगा। किसी वस्तु को दस परसेंट, दस प्रतिशत हानि की उपेक्षा बीस प्रतिशत लाभ पे बेचने से 210 रुपये अधिक प्राप्त होते हैं। मान लीजिए मैं किसी चीज़ को हानि पे बेच रहा था, मान लीजिए, तो हानि का मतलब है कि मैं इसको 10% के लॉस पे बेच रहा था। जब मैंने इसको 10% लॉस की उपेक्षा मैंने इसको 20% प्रॉफिट पे बेचा, तो आप मुझे ये बताइए ये बढ़ा कितना? भाई 10% था पहले लॉस, अब बढ़ के कितना हो गया प्रॉफिट 20%। इसका मतलब टोटल इंक्रीमेंट कितना हुआ, आप खुद सोच के बताइए टोटल इंक्रीमेंट कितना हुआ। भाई जब मैं इसको बीस परसेंट के सॉरी दस परसेंट के लॉस पे बेच रहा था, पहले तो मैं इसको 10% के लॉस से निकाल के नॉर्मल कंडीशन में लेकर आया होगा, यानी कि 100% की। जब भी हम किसी चीज़ को लॉस पे बेचते हैं, यानी कि वो 10% के लॉस पे बेची, इसका मतलब वो 90% पे हमने वस्तु को बेचा है, तो उसको सबसे पहले तुम 100 किया होगा।
तो 10% तो मैंने ये बढ़ाया, फिर 10% मतलब 100% बनाने के बाद में 20% प्रॉफिट भी कमा लिया, 20% प्रॉफिट भी कमा लिया, लाभ भी कमा लिया। और ये बढ़ा, ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस हुआ है किसकी वजह से हुआ है, इस 210 रुपये की वजह से। यानी कि जो 10% हानि की उपेक्षा 20% लाभ कमाया जा रहा है, बेचा जा रहा है, लाभ पर बेचने से 210 रुपये अधिक प्राप्त हुए, यानी कि 210 रुपये बढ़ा दिए गए। इसकी वजह से हमें हानि की उपेक्षा प्रॉफिट होने लगा है। तो बताओ इसका विक्रय सॉरी क्रय मूल्य कितना होगा। देखिए तो यहाँ से सिंपल सा फंडा है कि टोटल इंक्रीमेंट कितना हुआ भाई, 10% लॉस था, 20% प्रॉफिट हुआ, यानी कि टोटल इंक्रीमेंट आपका 30% का हुआ है। और 30% किसकी वजह से, 210 रुपये की वजह से। तो 30% की वैल्यू 210 रुपये है, तो 210 को 30 से भाग करिए और आपको निकालना है क्रय मूल्य, यानी कि उसकी जो आपकी सीपी है, कॉस्ट प्राइस है, वो आपको निकालनी है। तो 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 0 से 0 3 21 को कट करेंगे 3 से 7 टाइम, 7 की 100 में करेंगे तो 700 आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन हार्ड नहीं है, सिंपल है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो आपको ये कराने बहुत ज़रूरी है और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आगे आ सकते हैं, तो इसलिए सारे के सारे इस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको कवर करा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4, जल्दी से ट्राई करिए, 4 ही है ना, चलिए ठीक है 4 ही होगा। 4 क्वेश्चन को ट्राई करिए और इसका राइट आंसर मुझे सभी का कमेंट बॉक्स में चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक बेईमान दुकानदार सामान खरीदते समय 10% की गड़बड़ करता है तथा साम-, सामान बेचते समय भी 10% की गड़बड़ करता है, तो बताओ उसे पूरे सौदे में कितना प्रतिशत लाभ हुआ। अब मुझे ये बताइए, जब वो 10% की तो खरीदते समय, ठीक है, खरीदते समय गड़बड़ करेगा कुछ ना कुछ, मतलब आ, कुछ भी मतलब वो गड़बड़ कर सकता है, यानी कि उसमें ज़्यादा तोल तुलवा सकता है, ठीक है, और बेचते टाइम वो कम तोल सकता है, यानी कि 10-10% की वो गड़बड़ कर रहा है। पूछा है कितना टोटल percentage उसको प्रॉफिट होगा। यहाँ पे क्या है, हो सकता है भाई, इफेक्टिव percentage आपने सुना है ना कि इफेक्टिव percentage का रूल हम किस लिए यूज करते हैं कि दो percentage को एक percentage बनाने के लिए। अब मुझे ये बताइए, इफेक्टिव percentage का रूल यही होता है X plus Y plus X into Y upon में हंड्रेड। तो यहाँ पे 10-10% आपका ये बढ़ रहा है भाई, जब ये खरीदता है तब भी 10% प्रॉफिट कमाता है, जब बेचता है तब भी 10% का प्रॉफिट कमाता है। तो यहाँ पे टोटल प्रॉफिट percentage कितना होगा, तो बस ये 2% को आपको मिला के, क्योंकि प्रॉफिट तो दोनों तरी-, तरीके से कमा रहा है, तो दोनों percentage को मिला के हम प्रॉफिट, अ, निकाल लेंगे, इसका टोटल प्रॉफिट कितना होगा। तो दस प्लस दस प्लस दस इंटू दस अपॉन में हंड्रेड करेंगे, दो जीरो से दो जीरो जाएगी, वन की वन में करेंगे तो वन ही रहेगा, ठीक है। तो टेन और टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी, और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन परसेंट प्रॉफिट इसको हो जाएगा, यानी कि टोटल प्रॉफिट ये 21% कमा रहा है। और आशा करता हूँ कि ये आपको समझ में भी आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर आपका आता है फाइव। इसमें क्या बोला जा रहा है, करण, सॉरी हाँ, करण ने टीवी नौ सौ साठ रुपये में प्रत्येक की दर से बेचा। दो टीवी थे, ठीक है, करण ने दो टीवी नौ सौ साठ रुपये, नौ सौ साठ रुपये पर, प्रत्येक की दर से बेचा। एक पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ हुआ और दूसरे पर उसे बीस प्रतिशत का हानि हुई। तो बताओ उसे पूरे सौदे में कितना प्रतिशत लाभ या हानि हुई। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इस टाइप के कंडीशन में हमेशा लॉस ही होगा। जब एक ही चीज़ को, यानी कि एक ही टीवी को, या फिर हम बोल सकते हैं कि एक ही प्राइस पे, एक ही चीज़ को नहीं, एक ही प्राइस पे, मान लीजिए कोई भी दो चीज़ है, या अभी दो चीज़ ये ही मान लेते हैं टीवी है, एक टीवी को उसने नौ सौ साठ रुपये में बेचा, दूसरे टीवी को भी नौ सौ साठ रुपये में बेचा, एक टीवी पे उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, एक पे उसको लॉस हुआ। इस कंडीशन में हंड्रेड परसेंट लॉस ही होगा, ये मेरे से आप लिखवा लीजिए, ये मतलब आपका फॉर एवर रूल है। अगर यहाँ पे कुछ भी ऐसा लिखा है जिसे आप डायरेक्ट टिक मार सकते हैं तो मार दीजिए, हंड्रेड परसेंट लॉस ही होगा, ठीक है। और इसमें भी आपको क्या इफेक्टिव percentage का ही यूज करना है भाई, उसको बीस परसेंट तो एक पे प्रॉफिट हुआ, एक पे लॉस हुआ, तो यानी कि मैं क्या बोल सकता हूँ, x plus y, x plus x into y upon में हंड्रेड ये कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी लॉस होता है तो मैं माइनस कर देता हूँ, तो माइनस ट्वेंटी, और जब प्रॉफिट होता है तो ट्वेंटी हम प्रॉफिट कर देंगे, माइनस ट्वेंटी और प्लस ट्वेंटी की मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, बीस में से बीस जाके यहाँ पे बचेगा जीरो, और दो की दो में करेंगे तो चार, चार परसेंट का आपका कितना आया, चार माइनस का आएगा, ठीक है। तो माइनस का चार का मतलब हो जाएगा लॉस, प्लस आता है तो ये हो जाएगा प्रॉफिट। या फिर आपको ये सोचना ही नहीं है कि माइनस आया प्लस आया, बस आपको ये समझ लेना है कि ये लॉस ही होगा, क्योंकि जब एक चीज़ मतलब एक ही प्राइस पे बेची गई दो वस्तुओं को, एक पे प्रॉफिट एक पे लॉस होगा, तो ओवरऑल उसको लॉस ही होगा, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब इसमें एक क्वेश्चन और पूछा जा रहा है, बीस percent profit is equal, sorry मैं hindi में पढ़ता हूँ, किसी वस्तु को चार सौ बीस रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत लाभ होता है, यदि इस पर उसे तीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करना हो तो इसके विक्रय मूल्य कितने रुपए की वृद्धि होगी, कितने रुपए की वृद्धि होगी ये यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो पॉइंट है इस बात में भी कि कितने रुपए की वृद्धि होगी और कितने में आ, कित, विक्रय मूल्य कितना होगा, इन दोनों में डिफरेंस है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गड़बड़ कर सकते हैं, गलती कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये क्वेश्चन नंबर सात है, ठीक है, सात ही है ना। चलिए यहाँ पे किसी वस्तु को चार सौ बीस रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, यदि इसे तीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करना हो तो कितने में बेचा जाएगा। जब इसमें बीस प्रतिशत का लाभ होता है चार सौ बीस रुपये में बेचने में, ये चार सौ बीस रुपये किसके इक्वल हो जाएंगे, एक सौ बीस परसेंट के इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे इस पर इसे तीस प्रतिशत का लाभ कमाना है, जब इसको तीस प्रतिशत का लाभ कमाना होगा तो इसे कितने से मल्टीप्लाई करेंगे भाई, जब तीस प्रतिशत का लाभ होगा यानी कि हमें सौ में तीस बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि एक सौ तीस का हमें बनाना पड़ेगा, तो इसमें एक सौ तीस की मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ से अच्छे से समझ लेते हैं। जब चार सौ बीस का बेचा तो इसमें बीस परसेंट का प्रॉफिट था, इसका मतलब चार सौ बीस को एक सौ बीस से भाग करेंगे, ठीक है।
एक सौ तीस परसेंट का हमें प्रॉफिट सॉरी तीस परसेंट का हमें प्रॉफिट कमाना है तो इसका मतलब इसको 130 से मल्टीप्लाई करेंगे। 120 को 420 से डिवाइड करेंगे 3.5, 3.5 की मल्टीप्लाई 130 में करेंगे तो 455। अब बहुत से बच्चे यहाँ पे जल्दबाजी में 455 आंसर लगा सकते हैं, क्यों, बट ये 455 आंसर नहीं होगा। यहाँ पे इंक्रीमेंट पूछा है, कितना इंक्रीमेंट हुआ, तो यहाँ पे बीस परसेंट से तीस परसेंट प्रॉफिट कमाने में कितना इंक्रीमेंट हुआ, 455 अभी ये कमा रहा है, पहले 420 कमाता था तो 35 का इंक्रीमेंट हुआ, तो आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा, 35 इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option B is right answer. तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बहुत ही सुपर और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और मतलब 100% भी मैं बोल सकता हूँ, चलिए 99% तो क्वेश्चन आने के चांसेस है, 100% बाई चांस आपके एग्जाम में ना आए फिर बोलोगे कि 100% बोल दिया था आपने तो आया तो है ही नहीं। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, एक दुकानदार ने आठ रुपये में नौ के हिसाब से नींबू खरीद कर, अब यहाँ नींबू की जब मैं सेब, अमरूद, आपके कुछ भी आ सकता है, ठीक है, बनाना कुछ भी आ सकते हैं, आठ रुपये में नौ के हिसाब से नींबू खरीद कर नौ रुपये में आठ रुपये के भाव से बेच दिए, तो पूरे सौदे में से लाभ हानि प्रतिशत बताओ। भाई इस क्वेश्चन की मैं बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूँ, कभी नहीं भूलोगे, बस ध्यान से देखते रहिए, ठीक है। अच्छी लगे तो बिल्कुल लाइक करिएगा। तो यहाँ पे आपका आठ रुपये में नौ के हिसाब से, अब समझ में नहीं आता आठ रुपये में नौ के हिसाब से नींबू खरीदे, नौ रुपये में आठ रुपये के हिसाब से बेच दिए, इस कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, समझने की कोशिश भी मत करिए। एक साइड में तो लिखिए यहाँ पे रुपीज़, इस क्वेश्चन को करने का तरीका बता रहा हूँ, एक साइड में लिखिए रुपीज़, एक साइड में लिखिए क्वांटिटी। यहाँ पे आपको रुपीज़ जहाँ पे लिखा है वहाँ पे रुपीज़ लिख दीजिए। यहाँ पे बोला जा रहा है आठ रुपये में नौ के हिसाब से, तो आपने क्या लिखा, आठ और नौ लिख दिया। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है नौ रुपये में आठ के भाव से बेच दिए, तो यहाँ पे नौ और आठ आपको दूसरी लाइन में लिख देना है, ठीक है। क्या लिख देना है, नौ और आठ। अब इनकी हम कर रहे हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि इसकी इसमें मल्टीप्लाई करेंगे 64, इसकी इसमें करेंगे 81। अब यहाँ पे आपको देखना है, ये लिखने के बाद में नेक्स्ट स्टेप है आपका मल्टीप्लाई वाला। अब आपको देखना है कि ये वाली मल्टीप्लाई ज़्यादा है, ये वाली मल्टीप्लाई ज़्यादा है। अगर रुपीज साइड वाली मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लाई आपकी ज़्यादा आई है तो ये आपका हो जाएगा प्रॉफिट। अगर ये वाली क्वांटिटी साइड वाली मल्टीप्लाई आपकी ज़्यादा आई है, दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद में, तो ये हो जाएगा आपका लॉस। ये मैंने लिख भी दिया इसके नीचे, इसकी Pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं टॉपिक स्टडी के टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। वहाँ पे सारी Pdf आपको मिलती रहेगी, तो आप उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे इसमें लॉस होगा, इसमें प्रॉफिट होगा, ये साइड बढ़ी तो प्रॉफिट, ये साइड बढ़ी तो लॉस, ये साइड प्रॉफिट बढ़ी तो ये प्रॉफिट, ये साइड बढ़ी तो ये लॉस। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे। अब ये वाली साइड बढ़ी तो कितने से बढ़ी है, सत्रह से। ये क्या है, सत्रह प्रॉफिट होगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर है कि प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट के टाइम पे नीचे कौन सी अमाउंट आएगी, ये कंफ्यूजन आता है ना। आप खुद सोच के देखिए, जब प्रॉफिट होता है नीचे आती कौन सी अमाउंट है, छोटे वाली, यानी कि हम बोले तो सीपी हम नीचे रखते हैं हमेशा, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, हमारी जो कॉस्ट प्राइस होती है वो नीचे होती है। आप खुद सोच के बताइए, जब आप सौ रुपये की चीज़ को एक सौ बीस में बेचेंगे सौ रुपये की चीज़ को एक सौ बीस में बेचेंगे, यहाँ पे कितना प्रॉफिट हुआ आपको बीस परसेंट, बीस रुपये का। अब इसमें आपको निकालना पड़ जाए प्रॉफिट, इसमें आपको निकालना पड़ जाए प्रॉफिट, तो प्रॉफिट percentage आपको कैसे निकालना है, नीचे हम रखेंगे हंड्रेड। अब हंड्रेड क्या है, छोटा है, तो हमेशा याद रखिएगा जब भी प्रॉफिट होता है तो नीचे छोटे वाली अमाउंट आती है। इन दोनों में छोटा कौन सा, सिक्सटी फोर, नीचे सिक्सटी फोर रख दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि नीचे सिक्सटी फोर ही क्यों रखा, नीचे हमेशा छोटी आएगी। इन दोनों में जब भी आपका प्रॉफिट होगा तो छोटी आएगी, लॉस होगा तो बड़ी आएगी, ठीक है, ये समझ गए आप। जब भी आपका प्रॉफिट होगा नीचे छोटी, जब भी आपका लॉस होगा तो नीचे बड़ी। तो यहाँ पे सत्रह को चौंसठ से भाग करेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, तो कितना आ जाएगा आपका twenty six complete three upon sixteen का आपका प्रॉफिट आ जाएगा। यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आई थिंक ये एट है, तो ट्राई करिए इसको और इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देखिए क्वेश्चन अगर आगे पीछे मैंने इन पे लिखा नहीं, आगे से लिख के लेके आऊँगा, अगर लिखता नहीं हूँ और बोल देता हूँ मैं आगे पीछे एक दो क्वेश्चन तो एडजस्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है एक व्यापारी ने एक सेकेंड हैंड कार छः हज़ार रुपये में खरीदी और मरम्मत पर पाँच सौ रुपये खर्च किए। उसने उसे सात हज़ार दो सॉरी सात हज़ार बीस में बेच दिया। उसके लाभ प्रतिशत क्या है? देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पे कंफ्यूजन जो हो सकता है ये बी पाँच सौ रुपये जो खर्च हुए हैं इसमें हो सकता है। अब उसने छः हज़ार रुपये की कार खरीदी, उसमें पाँच सौ रुपये खर्च किए, तो इसका टोटल जो वैल्यू हो गई, उसकी जो परचेज कॉस्ट प्राइस हो गई वो कितनी हो गई, छः हज़ार पाँच सौ, क्योंकि भाई छः सौ छः हज़ार में उसने खरीदी और पाँच सौ उस पर खर्च किया, यानी कि छः हज़ार पाँच सौ उसकी वैल्यू हो गई। उसने उसे बेचा कितना, सात हज़ार बीस में, तो उसके लाभ प्रतिशत क्या है। देखिए कार को छः हज़ार रुपये में खरीद कर पाँच सौ रुपये मरम्मत में लगा के छः हज़ार पाँच सौ की कार बना दी, ये कितनी होगी उसकी कॉस्ट प्राइस। अब इसको इतने में बेचा जा रहा है सात हज़ार बीस रुपये में, इनका डिफरेंस कितना आया पाँच सौ बीस रुपये का। जो पाँच सौ बीस रुपये का डिफरेंस आया ये क्या हो जाएगा आपका प्रॉफिट, पाँच सौ बीस रुपये का क्या हो जाएगा प्रॉफिट हो जाएगा। तो पाँच सौ बीस को छः हज़ार पाँच सौ से भाग करना है और सौ से मल्टीप्लाई कर देनी है, ठीक है। तो पाँच सौ बीस को डिवाइड करना है आपको छः हज़ार पाँच सौ से, और इससे करेंगे तो कितनी बार जाएगा भैया, ये आपका जाएगा दो जीरो से दो जीरो जाएगी, ठीक है, और इससे जाएगा कितनी बार, आठ बार। तो यहाँ पे आपका टोटल जो प्रॉफिट है percentage वो आठ परसेंट आ जाएगा। आशा करता हूँ कि समझ में आया होगा, ठीक है। कोई ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं था, क्वेश्चन वैसे पहले आ चुका है, कई बार आ चुका है रेलवे में, बिल्कुल सेम क्वेश्चन, तो ये आपको समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, जल्दी से ट्राई करिए, उसका राइट आंसर जो भी रहेगा आपका कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देखिए ग्रुप डी में भी ये क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी पहले, आरआरसी जबलपुर ग्रुप डी 2014 में, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ग्रुप डी में पूछा गया है, क्या पता आपका RPF में पूछ लिया जाए, क्योंकि रेलवे के एग्जाम में आपका क्वेश्चन का मिक्सचर चलता है, कभी RPF में, कभी आपका इसमें, कभी उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक व्यक्ति ने दस प्रतिशत की हानि से एक कार अपने मित्र को बेचता है, यदि वह मित्र उसे बीस प्रतिशत के लाभ पर चौवन हज़ार में बेचे तो कार का वास्तविक मूल्य होगा। देखिए यहाँ पे सीधी सीधी सी बात है भाई, उसने एक व्यक्ति ने दस प्रतिशत की हानि से एक कार अपने मित्र को बेचा, यानी कि दस प्रतिशत की हानि से अपने कार को मित्र को बेचा और यदि वह मित्र उसे 20% के लाभ पर चौवन हज़ार रुपये में बेच दे, यानी कि जो फाइनल मित्र है, देखिए थोड़ा सा ध्यान से समझिए, एक व्यक्ति ने तो उसको 10% की हानि पे बेचा अपने मित्र को, और मित्र ने उसको 20% लाभ पर बेच दिया किसी तीसरे बंदे को और चौवन हज़ार रुपये में बेचा। इसका मतलब जो ये चौवन हज़ार रुपये मिले हैं इसमें 20% प्रॉफिट इंक्लूड होगा, ठीक है। तो वास्तविक मूल्य इसका बताना है। देखिए जब भी इसका हमें पता चला तो इसमें भी हम इफेक्टिव percentage का रूल अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे, देखिए यहाँ पे एक बार तो जब उसके दोस्त ने, मतलब दोस्त को बेची, उसने 10% के लॉस पे बेची, फिर दोस्त ने वो तीसरे बंदे को बेच दी कितने पे, 20% के प्रॉफिट पे, और वो लास्ट में बेची कितने में, 54,000 में। तो हम इसमें निकाल सकते हैं कि ओवरऑल अभी तक उसको कितना प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे होगा तो प्रॉफिट ही, क्योंकि यहाँ पे देखिए 10% का लॉस है, 20% का प्रॉफिट है, तो ओवरऑल उसको 8% का प्रॉफिट हुआ है। तो इसका मतलब जो 54,000 है, जो अमाउंट जो लास्ट में सेल हुई है, वो 8% के प्रॉफिट के इक्वल है, ठीक है, यानी कि 108% के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, जिसमें कि 8% का प्रॉफिट इंक्लूड है। तो यहाँ पे बिल्कुल सिंपल है, 10% माइनस, क्योंकि यहाँ पे लॉस है, ये 20% प्रॉफिट और 10 इंटू प्लस ये 20 अपना अपॉन में 100, तो 0 से 0 कट जाएगी, 2 हो जाएगा। यहाँ पे 10 में से 20 जाएगा 10, तो 10 में से 2 जाएगा तो 8, 8% का प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो 54,000 है इसमें इंक्लूड है 8% प्रॉफिट, तो 54,000 को 108 से डिवाइड करेंगे और 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वन फिफ्टी फोर थाउजेंड को 108 से डिवाइड करिए तो कितनी बार 500 टाइम जाएगा, तो 500 इंटू हंड्रेड करेंगे तो कितना हो जाएगा 50,000, यही आपका राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है भाई, कोई डाउट नहीं है, आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा, सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आई थिंक क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है या 10 या ग्यारहवा होगा, देख लीजिएगा, ट्राई करिएगा, उसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे लिखा है मंजीत ने एक मोटर कार 25% की हानि पर साहिल को बेची। साहिल ने आठ सौ चौंसठ रुपये, रुपये गाड़ी की मरम्मत पर खर्च किए तथा गाड़ी को चौवन हज़ार रुपये में बेच दिया, सॉरी चौवन सौ रुपये में बेच दी। इस तरह से उसे बारह सही एक बटे दो परसेंट का लाभ हुआ। तो मंजीत ने इस मोटर की, अ, कार को कितने में खरीदा? देखिए शुरू से समझिए, मंजीत ने एक मोटर कार 25% की हानि पर साहिल को बेची। मंजीत ने साहिल को बेचा 25% के लॉस पे, ठीक है। साहिल ने उस पर आठ सौ चौंसठ रुपये खर्च किए, उसने भाई आठ सौ चौंसठ रुपये खर्च किए मरम्मत में, मरम्मत कराई उसकी, फिर उसको चौवन सौ रुपये में बेच दी। इस तरह उसने बारह से एक बटा दो परसेंट का लाभ कमाया और मंजीत ने वह मोटर कार कितने में खरीदी ये आपको बताना है। देखिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, find the selling price, final selling price का कितना था, चौवन सौ रुपये था, जिसमें इंक्लूड था पच्चीस, अ, सही पच्चीस बटे दो आपका बारह सही एक बटा दो था, यानी कि पच्चीस सही, सॉरी पच्चीस बटे दो परसेंट प्रॉफिट, यानी कि बारह पॉइंट पाँच परसेंट इसमें प्रॉफिट है, ठीक है।
तो सबसे पहले तो मैं इसे प्रॉफिट माइनस करूंगा। वो कैसे करूंगा भाई, ये 112.5% की वैल्यू है, मैं इसको 100% की बनाऊंगा। तो चौवन सौ को 112.5 से भाग करेंगे और 100 से गुणा कर देंगे तो जाएगा 48 टाइम, 48 की करेंगे 100 में तो कितना हो जाएगा, 4800 हो जाएगा। तो इस 4800 में जो मंजीत ने आठ सौ चौंसठ रुपये खर्च किए थे उसको मैं माइनस कर दूंगा, कितना आएगा 3936। ये इंक्लूडिंग 25% लॉस है। जो ये फाइनल में वैल्यू आई ना, इसमें 25% लॉस इंक्लूड है। ये आपने, आपको भी पता है जब हमने क्वेश्चन पढ़ा था, क्योंकि जो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्वेश्चन यार, मंजीत ने साहिल को जो मोटरसाइकिल बेची थी वो 25% के लॉस पे बेची थी, और साहिल ने इसमें आठ सौ चौंसठ रुपये खर्च किए थे मरम्मत में, और इसमें जब इसको इतने में बेचा था और इतने में बेचने पर इसको इतना प्रॉफिट होता था। तो मैंने ये प्रॉफिट तो माइनस कर दिया, फिर मैंने ये भी माइनस कर दिया, तो वैल्यू कौन सी बची, इस 25% के लॉस वाली। तो यहाँ पे जब इसमें 25% लॉस इंक्लूड है तो वो भी मुझे माइनस करना पड़ेगा, मतलब हटाना पड़ेगा। तो ये कितने परसेंट की वैल्यू बचेगी, ये 75% की। जब ये 25% का लॉस होगा इसमें तो 75% की वैल्यू है, 3936 को 75 से भाग करेंगे और गुणा करेंगे 100 से, तो कितना आ जाएगा 5248 आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा, बिल्कुल भी कोई डाउट नहीं रहा होगा इस क्वेश्चन में। और अगर कोई किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करूँगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। तो यहाँ पे बोला जा रहा है यदि अंकित मूल्य लागत मूल्य से 30% अधिक हो तथा अंकित मूल्य पर 10% की छूट दी गई हो तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। लाभ प्रतिशत आपको बताना है। देखिए यहाँ पे अंकित मूल्य जो है आपका 30% अधिक है और यहाँ पे तथा अंकित मूल्य पर 10% की छूट भी दी जा रही है, तो लाभ प्रतिशत आपको बताना है कि कितना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को कैसे करना है भाई, जब हमारे हमें पता है कि सीपी हमारा कितना है 100% है, जो कॉस्ट प्राइस हमारी वो 100% है, एमआरपी 30% बढ़ा के रखा जा रहा है, जो अंकित मूल्य वो 30% बढ़ा के रखा जा रहा है, तो अंकित मूल्य कितना हो गया 130% हो जाएगा। एमआरपी हमारी कितनी होगी 130%। इस पे अब हम दे रहे हैं 10% का डिस्काउंट एमआरपी पे। हमेशा अगर क्वेश्चन में बोला भी नहीं गया है ना तो तब भी आपको डिस्काउंट एमआरपी पर ही देना है। तो 130 पे आप क्या करेंगे 10% का डिस्काउंट निकालेंगे तो कितना आएगा 13 आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप सेलिंग प्राइस क्या करेंगे 130 का माइनस कर देंगे 13, क्योंकि ये 13 आया लॉस, तो कितना आया यहाँ पे 117। अब पूछा कितना परसेंट प्रॉफिट, यहाँ पे कुछ मैंने एक्स्ट्रा तो नहीं किया ना, सब कुछ अभी तक 100 से क्वेश्चन को किया है, तो 100% था हमारी वैल्यू, अब कितनी बच गई है डिस्काउंट विस्काउंट देने के बाद में 117% बच गई है, यानी कि हमने 30% बढ़ाया, फिर 10% का डिस्काउंट भी दे दिया, उसके बाद हमारी बची 117, तो बढ़ के कितने 100 से कितना बढ़ गया 117 बढ़ गया, तो यही आपका प्रॉफिट हो जाएगा, यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। भाई समझे ना आप इस चीज़ को। यहाँ पे सीपी हमने मानी 100, क्योंकि सीपी हमारी 100% होती है, 30% बढ़ा दिया अंकित मूल्य, एमआरपी 30% बढ़ा दिया, ठीक है बढ़ गया। उसके बाद 10% का डिस्काउंट दे दिया, यानी कि 130 का 10% निकालेंगे 13 आएगा, तो ये 13 का डिस्काउंट दे दिया। 130 में 13 को माइनस किया 117 आ गया। 100 की वैल्यू आपकी बढ़ गई कितनी होगी 117 हो गई, तो 17 ही तो आपका प्रॉफिट हो गया ना, तो प्रॉफिट percentage आपकी 17%, ये आपका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है भाई, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पूरी पसंद आई होगी, आपने वीडियो को लाइक शेयर भी कर दिया होगा और इस वीडियो में जितने भी मैंने क्वेश्चन समझाए वो आपकी समझ में आ गए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है, प्रॉब्लम आती है, तो आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर उसी वीडियो में जो बताने लायक हुई चीज़ मैं तो बता दूंगा। और यहाँ पे इन सभी टेस्ट को आप लेकर के प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत ही सस्ता प्राइस इनका रखा गया है, सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। डिस्काउंट लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये जो प्राइस लिखा है आफ्टर डिस्काउंट लिखा है, डिस्काउंट होने के बाद लिखा है, तो यहाँ पे discount code Saurabh S P L है। डेली आपको math की वीडियो मिलती रहेगी, बस आप रेगुलर वीडियो को देखते रहिएगा, शेयर भी करते रहिएगा। और यहाँ पे इसकी Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं टॉपिक स्टडी के टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो को देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।